दोस्तों Android TV को CCTV camera के DVR से आपको connect करना है तो आपको कुछ problem आ रही होगी सबसे पहले तो अगर आप CCTV camera को Android TV पर use करना चाहते हैं तो दो तरीके हैं एक है तरीका आप internet से router से connect करके जो भी आप camera use कर रहे हैं CP plus का या Hick Vision का उसका application अपने Android TV में download कर सकते हैं और वहां से internet से आप direct connect कर सकते हैं उसके लिए आपको कोई भी cable की जरूरत नहीं पड़ेगी पर इसके लिए आपके पास एक अच्छी quality का internet होना जरूरी है दूसरी चीज में आप यह कि आप उसको HDMI cable से connect कर सकते हैं जैसे हैं कि हमारा DVR यह लगा हुआ है और DVR से हमने यह देखिए HDMI cable लेकर आए हैं जो की काफी दूर था तो लगबग 10 मीटर की HDMI cable हमने इसमें लगाई हुई है अब यहां पर बात है कि टीवी में Android TV में यह option कहां आता है तो देखिए Android TV में यहां पर आप जाएंगे तो यहां पर देख सकते हैं एक notification, inputs, Wi-Fi, setting का option है तो जैसे ही आप input पर जाएंगे तो input पर जाने के बाद आपको यहां पर देखिए सारे port देख जाएंगे तो हमने HDMI केवर HDMI 1 port में लगाई हुई है तो यहां पर HDMI 1 पर जैसे हम क्लिक करेंगे यह remote से पूरा operate करना रहेगा तो देखिए camera पूरे चार camera हमने लगाए हुए हैं चारो camera यहां पर दिखने लगे हैं तो इस तरीके से आप अपने smart TV में अपने camera को देख सकते हैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा ऐसे ही रोज जरूरी वीडियो आप देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं